दक्षिन अफ्रिका के खिलाफ सेंचूरियन में खेले गए दूसरे ट्वेंटी मैच में भारत को हार का सामना करना पड़ा पूर्व कप्तान MS धोनी और मनिश पांडे की शांदार बल्ले बाजी के बदौलत भारत ने मेजबान को 189 रनों का लक्ष तो दिया मैच के दौरान मैदान पर धोनी का अक्रमक अंदाज भी दिखा और उन्होंने जम कर चौके चपके लगाए मैच के आकरी ओवर में जब धोनी स्ट्राइक पर थे तो उन्होंने नाराजगी जताते हुए स्कोर बोट की ओर देख रहे मनिश पांडे को डाट भी लगा दी थी धोनी का ये वीडियो शोशल मीडिया पर लगतार वाइडल हो रहा है मनिश पांडे से धोनी बोले ओए वहां क्या देख रहा है इधर देख ले आवाज नहीं आएगी इशारा देखना आपको बता दे कि धोनी की बल्ले बाजी देखकर दर्शकों में जबरदस उत्सा था और मैदान पर जोर जोर से धोनी धोनी की आवाज गुंज रही थी ऐसे में दोनी ने अपने साथी खिलाडी से कहा कि वो उनके इशारों को समझे क्योंकि शोर की वज़ा से आवाज वहां तक नहीं पहुँच पाईगी दोनी ने पांडे के साथ मिलकर अफरीका के सामने बड़ा लक्ष खड़ा किया दोनी ने इस में नाबाद 52 रनों की पारी खेली जिसमें 3 चक्के और 4 चौके शामिल थे मनिशपांडे ने भी 66 गिंदों में शांदार 89 रनों की पारी खेली दोनों ने मिलकर आखरी वक्त में टीम के लिए 98 रनों की साज़िदारी की लेकिन मैच में भारत को हार कसामना करना पड़ा मैदान पर कीपिंग के दोरान धोनी को अकसर विकेट के पीछे गिंदबाजो को निर्देश देते सुना जाता है दोनी बड़ी चालाकी से गिंदबाजों को कुछ नकुछ बोलते रहते हैं ताकि बल्लेबाजों को फसाय जा सके लेकिन मैदान पर बल्लेबाजी के दरान साथ बल्लेबाज को दोनी की ये हिदायत जरूर याद रहने वाली है